Audio Jungle. Audio Jungle.
Ganesh utsav आ रहा है तो आप लोग भी चाहते हो कि rangoli डिज़ाइन बनाई जाए, बट क्या बनाई जाए, हर टाइम तो हम लोग कुछ ना कुछ सेम टू सेम करने का ही कोशिश करते हैं। बट मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा सुंदर सी और बहुत ही ज़्यादा जल्दी बन जाने वाली एकदम प्यारी सी rangoli डिज़ाइन ganpati bappa के उत्सव के लिए। तो प्लीज़ मेरे चैनल पर बने रहिएगा। मैं chandanivishwakarma आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल chandanivishwa में हार्दिक स्वागत करती हूँ। और आज की rangoli डिज़ाइन है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, तो वीडियो में बने रहिएगा। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे कुछ सी आकार का या फिर चंद्रमा कह सकते हैं, मैं आपको बता ही देती हूँ कि यहाँ पे क्या बन रहा है। मैंने यहाँ पे चंद्रमा में अपने ganpati bappa को विराजमान किया है। जी हाँ, आजकल हम लोग ganpati bappa की जो भी मूर्तियाँ होती है, जो भी प्रतिमा होती है, अब देखते हैं बहुत सारे थीम पे लोग बनाते हैं। जो भी ट्रेंडिंग थीम्स होती है या टॉपिक्स होते हैं या फिर जिसकी जो भी मोटिवेशंस होते हैं उसको लेके लोग ganpati bappa की अले बहुत ही सुंदर सुंदर सी प्रतिमा स्थापित करते हैं। तो उसी से रिलेटेड मैंने भी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत से एकदम प्यारे से ganpati bappa को चंद्रमा के ऊपर बैठाया हुआ मैंने यहाँ पे दिखाया है। और ये चांद भी ऐसा वैसा चांद नहीं है, बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश चांद है, वो आपको एंड में पता चल जाएगा और देखने को भी मिलेगा। तो जैसा कि अभी आप देख रहे होगे कि मैंने चंद्रमा तो बना दिया, अब चंद्रमा तो बिना बादल के तो अच्छे लगते नहीं हैं, तो मैंने यहाँ पे हल्का सा बादल जैसा कुछ दिखाने के लिए या नाइट सीन दिखाने के लिए आप कह सकते हो, तो मैंने हल्का हल्का सा बस स्काई ब्लू कलर और डार्क ब्लू कलर को मैंने ऐसे रैंडमली स्प्रेड कर दिया है। उसके बाद हम अपने ganpati bappa की जो स्किन का जो टोन है, स्किन टोन से मैंने मैच करता हुआ यहाँ पे उनका जो भी आ, हाथ है, सूंड है, उनके कान है, उनको यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है और अपनी कलर जो है उसमें हम फिल कर दिए हैं। कुछ शेडिंग कर ही करी है मैंने, जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, जैसे स्किन का हल्का सा ऑरेंजिश कलर मैंने यहाँ पे ऐड किया है, थोड़ा सा डार्क शेड के लिए भी मैंने यहाँ पे हल्का सा ब्राउन कलर भी यूज़ किया है। अब हम यहाँ पे इनको और ज़्यादा डेकोरेट करेंगे और भी ज़्यादा इनको खूबसूरत बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पहले हम इनके जो ऑर्नामेंट्स हैं उसको बनाने से पहले अपने बालों को बना लेते हैं, क्योंकि बाल एक ऐसी चीज़ होती है कि इसमें ब्लैक कलर का यूज़ होता है और अगर हम ऑर्नामेंट सारे बना देते हैं तो ब्लैक कलर क्या होता है कि उसमें कभी-कभी वो मिक्स मैच होने लगता है। तो इसलिए पहले हम कोशिश करते हैं कि पहले जो बाल है उसको बना ले तो हमारे लिए ज़्यादा इजी रहता है। अगर प्रॉपर हमें पूरा अगर हमें मुकुट दिखाना होता तो हम बाल बाद में भी बना सकते हैं, बट हमें यहाँ पे एकदम छोटा सा मुकुट मैंने यहाँ पे बनाया क्योंकि गणेश जी का ये बाल रूप मैंने बनाया है। इनके हाथों में मैंने मोदक धारण कराया है, आपको देखने को मिलेगा। तो अभी हम यहाँ पे इनकी जो फिलिंग्स है उसको हम कर लिए हैं, बालों को मैंने यहाँ पे बना दिया है। आउटलाइनिंग हम यहाँ पे कर रहे हैं हल थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर का मैंने यहाँ पे आउटलाइन किया है। ब्लैक कलर से कर सकते थे बट लेकिन थोड़ा सा अजीब लग रहा था क्योंकि मैं ब्लैक कलर का यूज़ भगवान जी के काम में बहुत कम करते हैं, बहुत ज़्यादा ही कम करते हैं। सिर्फ बाल और आँखों के लिए ही उसमें ब्लैक कलर का यूज़ करना चाहते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पे बस जो कि सब कुछ brownish colour, pink colour, yellow colour, इन्हीं सारे कलर्स को लेकर के जो हमारे शुभ कलर जिसको कहा जाता है, जैसे हमारे पेरेंट्स कहते हैं ना पूजा पाठ में ये कलर यूज़ नहीं करना चाहिए, वो कलर के कपड़े नहीं पहनना चाहिए, तो उस चीज़ों को मैंने यहाँ पे ध्यान रखा है ताकि आप लोग भी जब rangoli डिज़ाइन बनाओ अपने घर पे तो कोई भी आपको ये ना कहे कि यार तुमने ऐसा कैसे बना दिया, भगवान जी तो ऐसे होते ही नहीं है, ये कपड़े पहनते ही नहीं है, ये कलर तो होता ही नहीं है। तो इस वजह से भी मैंने बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख के बनाया। भाई हम लोग बनारस से हैं और बनारस में ये सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है और अगर कुछ भी उन्नीस बीस होता है तो <laughs> आप ही लोग मुझे डांटोगे, कहोगे कि यार आपने ये चीज़ सही नहीं की है। और मैं पहले ही आपसे माफ़ी मांग लेती हूँ, अगर मैंने कुछ गलत बोला हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ करिएगा। तो कानों के लिए भी मैंने यहाँ पे हल्का सा पिंकिश कलर हल्का सा आ, मैंने स्प्रेड कर दिया है। अब हम उनके छोटे से बालों को यहाँ पे दिखा रहे हैं साइड में, क्योंकि इनका जो फेस है ये हल्का सा तिरछा करके मैंने बनाया है। चांद पे बैठे हुए हैं और कुछ अतरंगी ना हो, कुछ अलग ना हो तो फिर मज़ा नहीं आएगा, है ना। तो यहाँ पे मैंने उनकी आँखों को हम बना रहे हैं वाइट कलर से। मैंने पहले उनकी आँखों का जो भी है पार्ट है उसको मैंने यहाँ पे बना लिया है। आईब्रोज़ को यहाँ पे हम बना रहे हैं। अब हमारा उनका जो मेन पार्ट है उनकी आँखों की पुतली वगैरह बनाना या फिर जो मेन जो बॉल्स होते हैं आँखों के, उसको यहाँ पे हम ड्रॉ कर रहे हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। वीडियो को मैंने बहुत ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड नहीं करके बनाया ताकि आप आराम से उसको देखो और सारी चीज़ों को समझ के आराम से धीरे धीरे बना पाओ। इसलिए मैंने यहाँ पे एकदम स्लो मोशन में ही करके बनाया है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को स्किप भी नहीं किया है। और एक बात कि अगर आप लोगों को मेरा थोड़ा सा हाथ पैर या फिर सर दिख रहा होगा तो उसके लिए मैं माफ़ी मांग लेती हूँ, क्योंकि वीडियो हम ही शूट करते, कोई और तो शूट करता नहीं है, तो ये सब चीज़ें आ जाती हैं। और कभी-कभी क्या होता है कि अभी आप लोग मुझे उतना सपोर्ट नहीं कर रहे हो, अगर सपोर्ट करते तो शायद मेरे पास भी कैमरा हो ही जाता। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे videos को देखा करिए, शेयर करिए, लाइक करिए और बहुत सारे लोग प्लीज़ subscribe करा करिए ताकि जल्दी से जल्दी मेरे पास भी अच्छा कैमरा आ जाए और मैं और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे अच्छी वीडियो क्वालिटी के videos आप सब तक शेयर कर सकूँ। अभी भी वीडियो क्वालिटी अच्छी ही है बट लेकिन और अच्छा इन्हांस हो सकता है अगर मैं डीएसएलआर वगैरह से अगर शूट करती तो। बट कोई नहीं, bappa का आशीर्वाद रहेगा तो ज़रूर होगा और आप सबका प्यार भी रहेगा तो भी हम जल्दी से जल्दी इस चीज़ को ले आएंगे और और भी ज़्यादा अच्छा अच्छा काम करके आप सबको बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील कराएंगे। <laughs> तो जैसा कि अभी आप देख रहे हो, मैंने उनके सारे ऑर्नामेंट्स को पहले येलो कलर से हमने स्प्रेड कर लिया है। अब हम उसकी डिटेलिंग करेंगे, जैसे कि हाथ के कड़े, बाजूबंद, और भी जितने भी उनके हैं, शीश मुकुट है और भी छोटी छोटी सी चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड की हैं। कुछ बहुत ज़्यादा इसमें डॉट वगैरह का यूज़ मैंने नहीं किया है, सब कुछ एकदम लाइनिंग द्वारा ही किया है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। पेंसिल की हेल्प से मैंने यहाँ पे उनकी जो ज्वेलरी है, जो गले में उन्होंने पहना हुआ है, जो धारण किया हुआ है, उसको मैंने यहाँ पे बनाया है। रेड कलर से मैंने आउटलाइनिंग कर दी है ताकि ये थोड़ा सा और ज़्यादा इन्हांस हो जाए और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे, देखने में प्यारा बने, इसलिए मैंने यहाँ पे रेड कलर का यूज़ किया है। आप चाहो तो छोटे छोटे से डॉट लगा करके भी इनके ऑर्नामेंट्स बना सकते हो, बट बहुत ज़्यादा वाइट अभी हमें यहाँ पे जो चंद्रमा है उसको मैंने प्रॉपर वाइट डिज़ाइन किया है और वो वाइट किस तरीके से डिज़ाइन किया है वो आपको वीडियो के एंड में पता चलेगा। तो इसलिए प्लीज़ मैं बार बार बोल रही हूँ कि videos में बने रहिएगा, जाइएगा मत, क्योंकि चले जाओगे तो फिर नहीं देख पाओगे और बहुत सारी चीज़ें आप मिस कर दोगे। तो यहाँ पे मैंने उनको मोदक धारण कराया है, तो ऐसे ना, मैंने रैंडमली कलर स्प्रेड करके पेंसिल की हेल्प से यहाँ पे उसमें आ, गोला गोला सा घुमा दिया है पेंसिल की हेल्प से, ताकि हमें वो प्रॉपर लुक देखने को मिलेगा, ताकि हमें एकदम सा अच्छा और एकदम प्यारा सा लुक देखने को मिले। तो टोकरी हाथ में है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे आउटलाइनिंग कर दी है। जो छोटे छोटे पार्ट्स हैं उसके लिए थोड़ा सा हाईलाइटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पे वाइट कलर का यूज़ किया है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। उनकी जो सूंड है उसमें भी मैंने यहाँ पे हल्की सी डिज़ाइनिंग कर दी है। कमंड उनके गले में और भी ज़्यादा ऑर्नामेंट्स बनाए हैं, जैसे कि वाइट कलर के मैंने यहाँ पे बनाई है। उनके मुकुट पे मैंने यहाँ पे छोटे छोटे से चीज़ों को यहाँ पे ड्रॉ किया है rangoli कलर से, only pink, blue, green, white, इन्हीं कलर से का यूज़ मैंने किया है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो जैसे कि अभी आप देख रहे होगे कि इनका जो मैंने मुकुट का जो पार्ट है ये बहुत छोटा सा मुकुट है, मतलब एकदम आगे जैसे पहनते हैं ना, पूरा बाल दिखता रहता है, उस तरीके का मुकुट है ये। तो मैंने यहाँ पे पत्तियों जैसा रेड कलर से पहले बना दिया था, फिर थोड़ा सा और ज़्यादा हाईलाइट करने के लिए मैंने यहाँ पे छोटे छोटे से वाइट कलर के लाइंस ड्रॉ किए हैं, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। और आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये ganpati जी, हमारे प्यारे से ganpati जी कैसे लग रहे हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा, लाइक करिएगा, बहुत सारा अच्छा अच्छा कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा। और हाँ, फिर भी अगर कुछ भी कमेंट ना करने को मिले <laughs> तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में ganpati bappa morya, मंगल मूर्ति morya ये तो ज़रूर लिख देना please. I request to all of you. तो जैसा कि अभी आप देख रहे होगे कि मैंने उनका जो नीचे का पार्ट है वो थोड़ा सा नहीं दिख रहा होगा आपको, थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा, क्योंकि मैं एक साथ videos बनाने स्टार्ट करते तो सोचते हैं कि पहले वो ख़त्म ही हो जाए फिर मैं आगे स्टार्ट करते हैं। कभी-कभी वीडियो बनाने के जगह मतलब इतनी धुन सवार होती है कि ये होता है कि वीडियो ऑन है नहीं ऑन है, कभी-कभी तो ये भी छूट जाता है, बट कोई नहीं, आप लोग इतने ज़्यादा प्यारे हो, इतने ज़्यादा अच्छे हो कि मेरी चीज़ों को समझ लेते हो, तो अभी भी आप समझ जाइएगा। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कुछ ज़्यादा नहीं है, बस इतना ही है। उनका पैर मैंने यहाँ पे पूरा नहीं बनाया है क्योंकि मैंने उनकी जो धोती है उसको थोड़ा सा लॉन्ग करके बनाया है। उनकी जो कमर है, कमर करधनी जिसको हम लोग कहते हैं, उसको भी मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया। एक हाथ में लड्डू भी पकड़ाए हुए दिखाया है। अब सबसे मेन पार्ट, इस rangoli का सबसे मेन पार्ट ये है कि इस rangoli में जो चंद्रमा है उसको मैंने प्रॉपर एकदम मेहंदी वाला जो डिज़ाइन होता है उसको मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है। छोटे छोटे से डिज़ाइन को मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया और जैसे हमारा जो सी शेप है, जो चंद्रमा का जो आकार है, उसी में ये अपने वाइट कलर से ही मैंने पूरी डिज़ाइनिंग की है। बहुत बड़ा बड़ा ड्रॉ नहीं किया, छोटा छोटा सा ड्रॉ किया, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। हम तो इसको प्रॉपर मेहंदी की डिज़ाइन बोलते हैं क्योंकि मेहंदी की ही डिज़ाइन होती है। हम जो लोग rangoli में भी तो इसी चीज़ का यूज़ करते हैं ना, तो ये है तो मेहंदी की डिज़ाइन, बट हम लोग इसको rangoli में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप लोग चाहो तो और भी कुछ यहाँ पे ऐड कर सकते हो, बट मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगा था क्योंकि छोटे-छोटे से ये होते हैं और बनाने में भी काफ़ी ईजी होता है और हाथ जल्दी जल्दी चलता है और फटाफट बन जाती है। तो जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि हमारा आधा मून जो है कि कंप्लीट हो चुका है और हमारे ganpati bappa भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे होंगे कि उनका मैंने क्या रूप बनाया है। बहुत ही प्यारे लग रहे थे और बहुत ही ज़्यादा सुंदर था इनका, इनका जो पूरा रूप था ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। तो जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि मेरा rangoli जो है कि जो हमारा चंद्रमा है वो कंप्लीट होने ही वाला है। तो आप देखे होंगे कि मैंने बीच का पार्ट थोड़ा सा थिक बनाया है और ऊपर और नीचे का जो पार्ट है उसको थोड़ा सा पतला करके बनाया है, जैसे कि हमारा चंद्रमा का जो शेप है वो प्रॉपर हमें देखने को मिलेगा। इस बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि हमें सारी मतलब सारी चीज़ें हमारी डिफ़ाइन हो जाए और हमें देखने में भी अच्छा लगे। तो फाइनली हमारी rangoli डिज़ाइन बन के रेडी हो चुकी है। उम्मीद करेंगे कि आपको ये पसंद आएगी। ganpati bappa morya, मंगल मूर्ति।